नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वीडियो है अफगानिस्तान के लोगों से बातचीत की गई है पाकिस्तान में, और only support for India but why not for Pakistan, Afghan versus Pakistan. अच्छा जी, चलिए देखते हैं क्या बातें हो रही हैं।
और अफगान को इंडिया का भी सपोर्ट है।
वो तो आपस में चाचू के बेटे है वो। हाँ भाई भाई है बस वो।
भाई भाई है मतलब। इतनी मोहब्बत पाकिस्तान से नहीं है जितनी इंडिया से है। वाई?
अभी ये बात आपने की है ना, तो वो पाकिस्तान को इधर क्यों, अफगानिस्तान वाले को इधर क्यों नहीं छोड़ रहे हैं?
हाँ। हाँ।
बॉर्डर उन लोगों ने बंद किया है, सही है, क्यों बंद किया?
हम्म
टैक्स है पाकिस्तान, सही है।
हम्म हम्म
तो वो इंडिया ऐसे जाते रहते हैं ना जैसे अपने घर जाते रहते हैं।
हाँ।
उधर कारोबार है उनका पठानों का, उधर अफगानियों का, इधर क्यों नहीं छोड़ रहे?
यहाँ पे भी अफगानियों का बड़ा कारोबार है, पूरी ओरिगा अफगानियों की है जी।
तो फिर क्यों निकाल रहे हैं? और
कराची में भी काफ़ी सारे कारोबार, मैंने चार साल मैंने कराची से डिग्री हासिल किया है ना, तो मुझे पता है वहाँ पर जितनी भी ज़्यादा कारोबार है ना वो अफ़गानी लोगों की है, ठीक
हाँ कराची में भी हाँ। हाँ। अब हाँ अभी भी खुश नहीं हो।
तो सारों को भगा दिया ना, कराची खाली हो गया, पेशावर खाली हो गया,
देखिए हमने कहा जिनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है सिर्फ वो वापिस जाएंगे, जिनके पास डॉक्यूमेंट्स है वो स्टे कर सकते हैं। सबको कब निकाला
हमें पता है ना,
क्या पता है बताओ,
हुँ?
निकाला है
क्या पता है
हमें पता है, सबको निकाल दिए ना।
काफ़ी सारे लोगों को निकाला है, लेकिन निकाल रही है या देखो जिसके पास डॉक्यूमेंटेशन है वो तो ठीक है, जो एरी मतलब इलीगल है वो तो अलग बात है।
क्यों निकाल रहे हैं? हाँ इलीगल है।
हमारे पाकिस्तान अफ़गानिस्तान से कोई दुश्मनी थोड़ी है।
हम्म
हमारे अफ़गानिस्तान तो एक हमारा एक भाई जैसा मुल्क है,
लेकिन हमारा अफगानिस्तान के ऊपर हमेशा ये पॉइंट रहता है कि टीटीपी को सपोर्ट करना बंद करें, हमारी बिगड़ती इनके साथ टीटीपी को लेकर तहरीक तालिबान पाकिस्तान को उन्होंने अपने भाई बनाया हुआ है जो पाकिस्तान के दुश्मन है।
कोई टीटीपी नहीं है, कोई अफ़गानिस्तान वाला
पाकिस्तान कैसे गा रहे हो?
अच्छा, वर्ल्ड कप आपके नज़र में कौन लेके जाएगा?
साउथ अफ्रीका, मुझे पता है ना, साउथ
हैं
उसने कल 400 रन बना दिया, इसका मतलब ये है कि वो साउथ अफ्रीका लेके जाएगा।
अफ्रीका। सब्र करो, मुझे
भाई, अच्छी अच्छी टीमें मौजूद है।
इंशाल्लाह हमारे उम्मीद है, हमारा उम्मीद है कि पाकिस्तान लेकर आएगा, लेकिन फिर मैं मेरे जहन में एक शक आ जाता है
कभी नहीं लेके आएगा।
हाँ, शक क्या?
कि यार हुकूमत किसका है। जब मैं सोचता हूँ ना कि हुकूमत तो पटवारियों का है, तो फिर मैं मेरे जहन में यही सवाल आ जाता है कि इंडिया ही लेके जाएगा। जब इमरान खान का हुकूमत होता ना, मैं मैं दावे के साथ कहता था कि पाकिस्तान मैच लेकर आता था, क्योंकि जब इमरान खान जब हमारा टीम जाता था ना आ, किसी मैच के लिए, और पहले उसके इमरान खान के साथ मीटिंग हुई थी और वही मैच पाकिस्तान जितवा कर वा, वापस आ जाता था।
ये कह रहे हैं कि जी हमारा जो बल्लेबाज था अगर वो होता तो वर्ल्ड कप पाकिस्तान आता। आप आप साउथ अफ्रीका को क्यों सपोर्ट कर रहे हो?
बात सुनो, सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, मुझे पता उनकी जौन सी टीम।
अच्छा, एक चीज़ समझ नहीं आती मुझे कि चलो अभी तो पीएम था भाई, इमरान खान इतने टाइम तक क्रिकेट खेले, वर्ल्ड कप तो सिर्फ एक ही जीते ना 92 वाला, तो जब वो खेल रहे थे तब वो वर्ल्ड कप नहीं जीत पाए 92 के बाद, और जब वो नहीं खेल रहे तब वो वर्ल्ड कप जितवा देंगे। कमाल की बात है यार, ऐसा भी तो मत करो यार, ऐसी अंधी मत छोड़ो भाई।
है ना पूरे इस टाइम पूरी दुनिया में नहीं है। उन लोगों ने जो सी टीम खिलाया वनडे में।
इंडिया पांचों के पांच मैच जीत गया, बैक टू बैक जो है वो मैच लेता जा रहा है, उसको मुकाबले में तुम कंसीडर ही नहीं कर रहे।
एंड तो इंडिया के साथ इंडिया के इंडिया के साथ इतना पैसा है ना पाँच मिनट में पाकिस्तान को ख़रीद लेगा। उन लोगों ने टीम में टीम खरीद लिया तो जो मैच हरवाया उन लोगों ने अफगानिस्तान को खरीद टीम खरीद लिया था ना वो पैसा है उनके साथ।
और पाकिस्तान
हाँ सुनाओ।
ये अफगानिस्तान का, आप अफगानिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, ये पाकिस्तान में रह के इंडिया की सपोर्ट कर रहा है, इसका हक बनता है ये बात करना कि पाँच मिनट में इंडिया खरीद लेगा।
हाँ।
आपको पता है पाकिस्तान के इंडिया पाकिस्तान के साथ जंग कर सकता है? मुझे पता है उनके पास जितना भी पैसा है ना वो पाकिस्तान के साथ जंग नहीं कर सकता।
अच्छा।
उनकी टांगे कांपती है पाकिस्तान के साथ जंग करते वक्त। पाक, आप अफगानिस्तान के है ना, ये ठीक है ना, इनको सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक।
ये आया सच्चा पाकिस्तानी, मदरसा छाप पाकिस्तानी, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से पढ़ा पाकिस्तानी। पांव कांपते हैं हमारे, हमारे पांव कांपते हैं। अबे तो ये बता भाई, तो पाकिस्तानी पार्लियामेंट में तुम्हारा एक लीडर ये क्यों कहता है कि माथे पर पसीना था और पांव कांप रहे थे? सुनो बे,
और अभिनंदन की क्या बात करते हैं। मुझे याद है शाह महमूद कुरैशी साहब उस मीटिंग में थे जिसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने आने से इनकार कर दिया और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ तशरीफ लाए। पैर कांप रहे थे, पसीने माथे पे थे और हमसे शाह महमूद साहब ने कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने, कि खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, क्योंकि नौ बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है।
सुन लिया? ये पाकिस्तानी पॉलिटिशियन है ना, पाकिस्तानी नेता है ना, वो भी तुम्हारी असेंबली में, पार्लियामेंट में, और तुम कहते हो हम लड़ नहीं सकते। अच्छा, तो वो तुम्हारे तिरानवे हजार तुम्हारी चचा के वो थे क्या, जिन्होंने सरेंडर किया था 71 की वॉर में? कौन थे वो? पाकिस्तानी फौज के लोग नहीं थे वो, वो इंडियन थे क्या? अरे मर जाते लड़ते हुए, सरेंडर तो ना करते, एक आध सरेंडर करते बाकी मर जाते। तिरानवे के तिरानवे हजार ने सरेंडर कर दिया। अबे तुम्हारी फौज ने सरेंडर कर दिया पूरी। तिरानवे हजार कोई छोटी मोटी फौज नहीं होती है, कई देशों के पास तिरानवे हजार की फौज भी नहीं है। तो जंग नहीं लड़ सकता इंडिया। अच्छा तुझे मैं बता रहा हूं, अगर तेरे तक ये वीडियो पहुंचे ना, Defence Detective सर्च करियो, चारों जंगों पर मैंने वीडियोस बनाए हैं और उसमें एक भी इंडियन नहीं है, सब पाकिस्तानी कर्नल, जर्नैल, नेता, पत्रकार, सब पाकिस्तानी हैं। और उन्होंने तेरे पाकिस्तान के बारे में, जंग लड़ने के बारे में क्या कहा है, उनमें से एक की मैं बात सुनवा देता हूं। करगिल वॉर के बाद की बात है, लास्ट तो वही हुई थी ना 99 वाली।
तो तुम्हारे एक रिटायर्ड कर्नल थे शायद, जरा सुन लो उनकी बातें।
मुशर्रफ साहब बार बार कहते हैं कि ये फौजी कामयाबी थी जिसे सफारती और सियासी मुहाज पर नाकामी में बदल दिया गया।
ये कामयाबी उस वक्त तक थी जब तक आपका दुश्मन की फौज से सामना नहीं हुआ था।
सुन लिया? तो जब तक तुम मेरे सामने नहीं आए हो ना, तब तक तुम हीरो बन रहे हो। जिस दिन मेरे सामने आ जाओगे ना, पैंट गीली हो जाएगी, समझे? मैं मतलब समझा रहा हूं कि उनके कहने का मतलब क्या था। आप ही के आर्मी के ऑफिसर है भाई रहे हैं, इंडियन आर्मी के ऑफिसर नहीं है वो।
ठीक है ना, पाकिस्तान के साथ नहीं कर सकते।
नहीं, अपने अपने फेवरेट को सपोर्ट करना चाहिए, ये कोई इशू वाली बात नहीं है।
ये देखें वो हिंदू को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं कि लो जी पाकिस्तान मुस्लिम कंट्री है ना, अफगानिस्तान को चाहिए पाकिस्तान को सपोर्ट करना।
हाँ, मुस्लिम
इसका ये मतलब नहीं कि पाकिस्तान में रह के इंडिया को सपोर्ट करना, ऐसे नहीं करना चाहिए।
भाई उनके ताल्लुकात अच्छे होंगे ना।
तो पाकिस्तान में अफगानिस्तान नहीं रह रहे, अफगानिस्तान के कितने लोग रह रहे हैं।
हाँ, रह रहे हैं, हाँ रह रहे हैं, रह रहे हैं।
उसके अलावा पाकि ये जो अफगानिस्तान की आधी टीम है पाकिस्तान में आके खेलती रही, इनके फास्ट बॉलर राशिद खान ये इधर आके ट्रेनिंग करते रहे हैं जब इनकी टीम नहीं बनी थी।
इधर इधर
इधर खेल खेल के अब हमें आंखें दिखाते हैं। जब मैच हमारे साथ होता है हमारे साथ ऐसे पैते हैं जैसे पता नहीं क्या हो गया, हमने इनका कर्जा देना, हमारे साथ ऐसे लड़ते हैं।
हाँ
ये तो ऐसे करने लग पड़े हैं अफगानिस्तान वाले।
सब्र करो, तो उधर रहेगा, सब्र करो।
हाँ भाई, हाँ भाई क्यों लड़ते हो?
लड़ हाँ अब तुम्हारा पूछो गलत है मिनट
वो कह रहे हैं हमारे साथ जब मैच होता है आप हमारे साथ लड़ना शुरू हो जाते हो।
इंडिया वाले के साथ हमारे भाई हैं, ये वो हिंदू भाई बन सकता है मुझे बताएं?
इधर करो, सब्र करना, बात
हम मुसलमान है भाई, मुसलमान मुसलमान
असल नफरत ये नफरत है, ये नफरत है पाकिस्तानियों की। ये हिंदू हमारे भाई हो सकते हैं। अबे हिंदुओं का डीएनए तुम्हारे अंदर घूम रहा है और तुम कह रहे हो कि हिंदू हमारे भाई हो सकते हैं। अबे हिंदुओं की पैदाइश हो तुम लोग, और तुम कहते हो कि हिंदू हमारे भाई हो सकते हैं। अरे क्या कहें, हकीकत नहीं पता है। डीएनए चेक करवाइए ना प्लीज। सुन लिया तो डीएनए जाकर चेक करवाइए, हिंदुओं का ही निकलेगा। और आप कहते हैं सही बात है, भरो नफरत यार, करो नफरत, इतनी नफरत करो। सिर्फ पाकिस्तानी ऐसा कह सकते हैं, और जो आप जैसी सोच रखने वाले हैं, बाकी नहीं कहते हैं।
सब्र करो,
भाई होता है,
हाँ
तुम सब्र करो, तुम्हें पता है बात।
हिंदू भाई नहीं बन सकता। हिंदू हिंदू ही होता है, वो अपनी औकात दिखा देता है।
अच्छा बात एक मिनट, मेरा एक एक बात, एक एक बात
नहीं, किसी के रिलीजन पे बात नहीं करनी। देखिए करोड़ों लोग उनके रिलीजन को फॉलो करते हैं, इसी तरह करोड़ों लोग मुसलमान भी हैं। अपनी बात करो, किसी के रिलीजन। देखिए आज हम किसी को बुरा कहेंगे, कल वो भी वीडियो बना के बुरा कहेंगे, नफरत ही फैलेगी ना।
नहीं, पाकिस्तान ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान क्रिकेट ने इनको सपोर्ट किया किया था ना।
हाँ
अब इनके पास अच्छा टाइम आ गया, इनके परफॉर्मेंस दे रहे हैं प्लेयर, और पाकिस्तान प्लेयरों को आंखें दिखाने लग पड़ते हैं। आप मैच देख लें उठा के,
हमसे भी पूछो ना,
हाँ आपसे भी पूछती
इंडिया के साथ मैच होगा
फिर भूल जाओगे सवाल
हूँ। हाँ
ऐसे नीचे लग के खेलेंगे उनकी तरफ तो इनकी स्पिन ही नहीं होती, हमारी तरफ इतनी इतनी गुगली निकाल रहे होते हैं।
जवाब पता है क्या।
बहुत बात है यार।
सब्र करो
क्या बात, हाँ हाँ
ये ये क्यों होता है पता है? एक मिनट, ये क्यों होता है?
यार।
उससे बात भूल जाएगी, वो कह रहा है।
एक मिनट, इस नहीं भूलता, ये पठान नहीं भूल सकता बात।
अच्छा अच्छा सब्र करो।
मैं एक ही बात करना चाहूँगा, जो आ, पाकिस्तान और इंडिया का मैच हुआ था ना, हमारा जो टीम खेल रहा था बैटिंग पिच अलग था और उसका बॉलिंग पिच, मतलब हम दोनों के जो टीम खेल रहे थे ना, दोनों पिच में फ़र्क थी, क्योंकि हमारे बांस बिल्कुल बाल बाल जो है ना बांस नहीं हो रहा था, ना स्विंग हो रहा था, ठीक है।
140 पे आउट हो गए, तुम खुद सोचो तो ये नहीं लिया है, रोकड़ा लिया है।
और उसका उसका क्यों उसका बॉलर कौन सा सबसे अच्छा है?
अच्छा क्या कह रहे हो तुम, क्या कह रहे हो?
हाँ रोकड़ा लिया उन लोगों ने ना पाकिस्तान। तुम लोग दालखोर पंजाबी सारे इंडिया में नहीं है, काम नहीं कर रहे।
कौन है? नहीं कर रहे, कौन कर रहा है?
तुम्हें क्या पता है? हमें पता है ना तुम लोग सारे पाकिस्तान के दालखोर उधर है, हमें पता है।
आपको आपको तो सब कुछ ही पता है ना, आपको तो सब कुछ ही पता है ना,
उधर तीस करोड़ अवाम मुसलमान है, तुझे पता है इतना?
तो पता है तो मुसलमान है वो अपनी कंट्री को सपोर्ट करता है ना।
हाँ तुम सब्र करो, सब्र करो, सब्र करो, सब्र करो, सब्र करो एक मिनट।
आप पाकिस्तान में रह के हम इंडिया को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं? हाँ बताओ।
नहीं, इसने इंडिया को सपोर्ट नहीं किया
पाकिस्तान, मैंने अफगानिस्तान को सपोर्ट किया, मैं इंडिया को नहीं।
हाँ अफगानिस्तान को आपने सपोर्ट किया, आप क्या कह के अफगानिस्तान और इंडिया चाचू और क्या बेटा, ऐसे आपने बात की है।
हाँ सपोर्ट किया। वो वो कज़न है आपस में, तुझे पता है। तो वो अफगानिस्तान इधर,
हिंदू, एक मिनट, हिंदू और मुसलमान कजन हो सकते हैं
यार, देखो मैं बात
सब्र करो, सब्र करो, एक मिनट सब्र करो, मैं अभी बात बताता हूँ।
आपस में, मुझे बताओ ये। हाँ बताओ, आपने बात गलत की है तो मैं आया हूँ, नहीं तो मैंने आना नहीं था।
टेलीफोन कर कर नहीं ओ इधर आ जाओ, मैं तो तुम लोग जैसे लड़के को ढूंढ रहा था,
नहीं नहीं देखो
चलो चलो आ जाओ आ जाओ।
बस सही है।
पाकिस्तान
लड़ना नहीं, देखो फैक्ट्स पे अपनी अपनी बात करो, इलॉजिकल बातें नहीं चलेगी। पूरी दुनिया आपका ये मैच देखेगी, आपका ये शो देखेगी। फैक्ट्स पे बात करो, स, स, जो सुनने वाले हैं वो समझेंगे भी। इधर उधर के मारोगे तो फिर कोई फायदा नहीं है।
बात ये सीधी है, बात मैं आखिरी बात करूंगा, बात सीधी है, मुसलमान दोनों कंट्री हैं, दोनों मुसलमान टीमें हैं, मिलजुल कर खेलना चाहिए।
हाँ हाँ, आखिरी बात क्या है? लेकिन दोनों मुसलमान हैं, लेकिन एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर रहे ना।
बर्दाश्त नहीं करती वो, उनको आंखें दिखा रही, लेकिन पाकिस्तान टीम में ये है वो उनकी रिस्पेक्ट करती है, रिस्पेक्ट
दुबई का मैच याद है, एक दूसरे को कुर्सियां
बिल्कुल ये बात ये ये
करती है, लेकिन अफगानिस्तान की टीम रिस्पेक्ट नहीं करती।
कुर्सियां, हाँ
नहीं करते,
वो दुबई स्टेडियम में देख लें, उन पाकिस्तान ने मैच जीता, अफगानी जो अंदर है थे स्टेडियम में, उन्हें मुसलमान जो आपके भाई हैं
हाँ वो दे
वो हम मानते हैं इधर, वो हम
उनको आपने कुर्सियां मारी हैं, ये गलत बात है। पाकिस्तान में आप मार के दिखाओ किसी को कुर्सी, हम देखें।
हम्म,
ये आपके इसके बाद बिल्कुल सही है,
वो हम मानते हैं ये बात इसका सौ परसेंट सही है, ये सही है। अफगानिस्तान के लोग में बर्दाश्त नहीं है, वो ये लोग करते मैच सबर मैं उन लोगों ये है, वो जब मैच हारते हैं ना तो वो ये लोग कम करते हैं, वो पाकिस्तान के
बर्दाश्त करना सीखो ना, हम बर्दाश्त करते हैं ना।
लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए।
साथ करते।
ऐसे नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं करना चाहिए।
क्यों करते पाकिस्तान के साथ? बात सुनो, वो ये पाकिस्तान के साथ सिर्फ ये करते, क्यों करते? क्योंकि वो इधर जब अफगानी आते हैं ना, उन लोगों ने बहुत उधर बॉर्डर पे बहुत इन लोगों ने लड़े थे ना, इसलिए ये वो अफगानिस्तान इधर टच नहीं है, दोस्त वोस्त नहीं है।
नहीं मेरी बात सुनो,
मैं बस इधर से सारे अफगानी
एक मिनट,
अफगानिस्तान पाकिस्तान में आते हैं,
को निकाले, क्यों निकाले?
एक मिनट मैं जवाब देता हूँ,
अफगानी से निकाले।
पाकिस्तान ने रोका नहीं रोका, जब दहशतगर्दी शुरू हुई तब पाकिस्तान ने रोका,
मैं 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 जवाब देता हूँ।
सब्र करो।
दहशतगर्दी से पहले पाकिस्तान ने किसी अफगानी भाई को नहीं रोका।
मैं
अच्छा, और जो आपने अपने बेसेस दिए अफगानियों पर बम बरसाने के लिए अमरीकियों को, आपने अपने एयर स्पेस दिया अमेरिकी प्रीडेटर ड्रोनों को मिसाइल गिराने को अफगानियों पर, तब बातें याद नहीं आती हैं। वो तो अफगान अपने भाई को याद नहीं आ रहा, नहीं तो वो अभी आपको ठोक देता अभी। उसकी जगह मैं होता ना, मैं आपसे सवाल पूछता कि जब मिलिट्री बेसेस अमेरिका को दिए तब याद नहीं आ रहा था, जब डॉलर के बदले अफगानियों का खून आप लोग बहा रहे थे तब याद नहीं आया, जब डॉलर्स के बदले अफगानियों पर मिसाइल गिरवाने के लिए अपने एयर स्पेस दे रहे थे तब आपको याद नहीं आया।
दुश्मनी क्रिकेट की नहीं है, ये दुश्मनी जानों की है, जो जानें अफगानियों की पाकिस्तानियों की वजह से गई हैं। लाखों अफगानी मारे गए पाकिस्तानियों की वजह से, तो दुश्मनी इसकी है। और आप कहते हैं हिंदू और मुसलमान, हम हिंदू मुसलमान साथ नहीं रह रहे क्या? और अफगानियों के पास अपना दिमाग है, और अफगानी पाकिस्तान में रहे चाहे पोलैंड में रहे, वो जहां भी रहेगा वो अफगानिस्तान को सपोर्ट करेगा, उसका मन करेगा वो इंडिया को सपोर्ट करेगा। आप कौन हैं? क्या जो पाकिस्तानी पाकिस्तान से बाहर हैं वो जब पाकिस्तान का मैच होता है तो वो पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं करते हैं क्या? या किसी और टीम को सपोर्ट नहीं करते हैं क्या? नफरत तो तेरे अंदर भरी है ना भाई, तू नफरती है, दिख रहा है तू।
मैं जवाब देता हूँ। मैं खुद एक डॉक्टर हूँ, ठीक है। मेरा दोस्त भी डॉक्टर है, अफ़गानिस्तान से आया था। जब अभी जो इससे पहले अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मैच थे, लाहौर में ही थी या कराची में थे? लाहौर में थे शायद ना, हाँ लाहौर में थे, क्योंकि उसका पिक्चर मैंने देख लिया। वो आया था इधर पाकिस्तान आया था। हम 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 पाकिस्तानी लोग जो है ना, हम बहुत सपोर्ट करते हैं अफ़गानिस्तान वालों को भी सपोर्ट करते हैं। और अफ़गानिस्तान देखो, मुसलमान मुसलमान भाई है, हम दोनों को सपोर्ट करते हैं। लेकिन इसके इस भाई की बात बिल्कुल सही है। मैं पठान हूँ, वो भी पठान था, लेकिन मैं उसका बात नहीं कर रहा कि वो सही कह रहे हैं, ठीक है, इसका बात सही है। हम जो है ना, हम रिस्पेक्ट देते हैं, हम उनको रिस्पेक्ट देते हैं, हम हर किसी को रिस्पेक्ट देते हैं, पाकिस्तानी लोग हर किसी को रिस्पेक्ट देते हैं, ठीक है।
ये तो बहुत अच्छी बात है। हाँ,
और बाकी रही अफ़गानिस्तान के लोग, तो अफ़गानिस्तान वाले में इतना बर्दाश्त नहीं है। वो वो हमारा पाकिस्तान किसी को सपोर्ट नहीं करता, न किसी की रिस्पेक्ट करता है। अगर खिलाड़ी खिलाड़ी की रिस्पेक्ट करते हैं वो तो उस, उस, उसको फ़र्ज़ है उन दोनों पर, ठीक है। लेकिन रही बात हम पाकिस्तान
पब्लिक टू पब्लिक रिस्पेक्ट नहीं है।
जब पीएसएल होता है,
रिस्पेक्ट नहीं है, हम यही चाहते हैं कि
हाँ
अफगानिस्तान के प्लेयर खेलने आते हैं, कितने आते हैं, पाकिस्तान उनको रिस्पेक्ट नहीं देता, कितनी इज्जत मिलती, पैसे भी मिलते हैं, हर एक चीज़ मिलती है, रिस्पेक्ट मिलती है।
हाँ, आते हैं।
क्यों? क्योंकि मिलती वो प्लेयर हैं, प्लेयर की इज्जत करनी चाहिए। इनको भी चाहिए कि वो पाकिस्तान के प्लेयर हैं, उनकी भी इज्जत करें। हम जैसे उनकी दिल से अफगानिस्तान प्लेयरों की इज्जत करते हैं, इनको भी चाहिए पाकिस्तान प्लेयरों की भी इज्जत करें। बात इधर ख़त्म होती है बस।
इज्जत इज, हाँ हाँ
हाँ ये बात इसका सही है। वो लोग, अभी मैं एक बात आपको बोलूँ, ये जब अफ़गानिस्तान एशिया कप में आ रहे थे इधर ना, उन लोगों को बिल्कुल इज्जत नहीं मिला।
हाँ,
मैं बताऊँ क्यों? ये श्रीलंका के लोग आ रहे थे, दूसरे तो बांग्लादेश के आ रहे थे, उन लोगों को बहुत अच्छा इज्जत मिला है। अफ़गानिस्तान जब आए उनको बिल्कुल इज्जत नहीं मिला। क्यों? वो क्या मुल्क नहीं है? वो मुसलमान नहीं है क्या? हिंदुओं को मिल रहा था तो वो मुसलमान नहीं है, वो क्यों नहीं मिला?
नहीं रिस्पेक्ट तो मिले।
अफ़गानिस्तान रिस्पेक्ट, अफ़गानिस्तान को एक परसेंट भी रिस्पेक्ट नहीं मिला।
आप कह रहे हो कि अफगानिस्तान टीम जब
पाकिस्तान में रिस्पेक्ट नहीं मिली,
नहीं मिली, नहीं
यहाँ पर आई तो उसका वेलकम नहीं हुआ।
कौन कहता नहीं मिली?
मिली।
मिली है, मिली है रिस्पेक्ट।
सब्र करो।
आप जाके, आप फेसबुक पे, फेसबुक पे जाके देखो मिली है कि नहीं।
पाकिस्तान, पाकिस्तान जब, पाकिस्तान जब दुबई गया था, पाकिस्तान, पाकिस्तान की टीम जब दुबई गया था, जो आपने बात की दुबई जिधर लड़ाई हुआ है, उधर पाकिस्तान की टीम को कितना रिस्पेक्ट, तो सबर का कितना रिस्पेक्ट मिला है। उन लोगों ने उनको गिफ्ट दिए, परफ्यूम दिए, सूट दिए, क्यों मिला है? वो कह रहा पठान है भाई, भाई है, मुसलमान है, सब्र करो। अभी इधर इतना अफगानी है ना, क्यों निकाल रही है? एक एक, एक सितंबर, ये क्या नाम, पहले तारीख तक टाइम मिला है, सब अफगानी को निकाल दे। अब देखो हमारे साथ सबूत है, अस्सी अस्सी साल का सबूत है हमारे साथ, क्यों निकाल रहे हैं हमें?
बात सुने मेरी, अब पाक मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, इंडिया में कितने मुसलमान हैं?
अभी मेरे साथ तो आईडी कार्ड है, मुझे नहीं निकाल रहे, ये अफगानियों के बात मैं कर रहा हूँ ना।
बहुत ज़्यादा।
है, बहुत है, हाँ बहुत है।
आपने मुंह से क्या इतने ज़्यादा मुसलमान हैं, वो इंडिया में रहते हैं, इंडिया को सपोर्ट करते हैं, क्यों? वो उस कंट्री के हैं।
ज़ाहिर है वो इंडियन है, इंडिया को सपोर्ट करेगा।
आप पाकिस्तान के हो, पाकिस्तान में मुसलमान हो, हिंदू हो, जो भी अफगानी हो, आप पाकिस्तान को सपोर्ट करो, आप किसी और कंट्री को सपोर्ट नहीं कर सकते।
मैं तो मैं पाकिस्तान, सब्र करो सब्र करो
आपको तो नहीं ना निकाला, किसी और को तो नहीं ना निकाला, जिसके पास कागज़ हैं, डॉक्यूमेंट्स है, वो रे नो इशू,
देखिए मैं ये कहूँगी कि यहाँ पे जितने भी बॉयज़ खड़े हैं, किसी का फेवरेट जो है अफगानिस्तान टीम में से है, किसी का फेवरेट इंडियन टीम में से है, तो अपने अपने फेवरेट खिलाड़ी को आप सपोर्ट कर सकते हो, इसमें कोई बुरी बात है, इंटरनेशनल गेम है।
सब्र करो,
लेकिन जहाँ पर मुल्क पाकिस्तान की बात आ जाती है तो एज अ पाकिस्तानी हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हमारी बेस्ट विशेज़ और हमारी दुआएं अपनी टीम के साथ होनी चाहिए, क्योंकि अगर बोर्ड जीतेगा तो इस जाहिर बात है पाकिस्तान जीतेगा।
लेकिन लड़ाई नहीं करनी चाहिए। ऐसे ही है।
इन्होंने बात की इंडियन मुस्लिम की, वो मुस्लिम है लेकिन वो इंडियंस है तो अपनी टीम को सपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे कंट्री का भी सपोर्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और एज अ पाकिस्तानी अपनी क्रिकेट टीम वो अच्छा खेले या बुरा खेले सपोर्ट करते रहना चाहिए। आज पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मैच है और एज अ पाकिस्तानी मेरी दुआ ये है कि मेरा मुल्क पाकिस्तान जीते और जो अफगानिस्तान के सपोर्टर हैं वो अपनी अपनी टीम को सपोर्ट करते रहें।
बात सुनो, मैं खुद कह रहा हूँ, मैं खुद कह रहा हूँ, मैं इस टाइम फुल, मैं किसको सपोर्ट कर रहा हूँ?
हाँ हाँ, अपने अपने सपोर्ट जारी रखो।
मैं मैं पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा हूँ।
हाँ
जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मैच हो मैं पाकिस्तान को सपोर्ट करता हूँ। जब अफगानिस्तान का नहीं है, किसी और के साथ मैच होना, या इंडिया हो गया या बांग्लादेश, वो फिर हम अफगानिस्तान को सपोर्ट।
तो वो हम भी सपोर्ट करते हैं अफगानिस्तान को, वो मुसलमान हमारे भाई हैं, हम खुश होते हैं।
अभी तो हमारे कंट्री, ये भी हमारी कंट्री है, उधर हम नब्बे साल सौ साल पहले हमारे दादे परदादे उधर से आए थे ना, हम हमारे सारे डॉक्यूमेंट इधर किए। हम इस टाइम पाकिस्तान में, हमारे पैदाइश लाहौर में, मेरा अब्बू का अम्मी का सारे लाहौर में, हमारे पैदाइश लाहौर में, हम इस टाइम पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, पाकिस्तान अफगानिस्तान। जब श्रीलंका का और उनके साथ मैच होना, फिर हम अफगानिस्तान को सपोर्ट करें। अब इसने जो बात की ना कि इधर रिस्पेक्ट नहीं, ये क्यों नहीं हो रहा है?
बिल्कुल बिल्कुल, आप हाँ लड़ाई नहीं करनी, लड़ाई नहीं करनी। हाँ
ये बॉर्डर पे जो जंग हुआ था ना, इनकी वजह से वो कह रहे अफगानियों को मार रहे थे वो लोग, कि ये कर रहे थे वो कर रहे थे। मैं मुझे खुद नहीं पता, मैंने वीडियोस देखे ना, मैं तो बॉर्डर पे गया नहीं था, बस मुझे मैंने किसी से सुना है कि ये
आप कह रहे हैं कि बॉर्डर की सूरत हाल ख़राब है, इस वजह से थोड़ी जो है ना नाराज़गी चल रही है।
ये इसलिए जब वो सपोर्ट नहीं कर रहे ना,
हाँ दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो, आपकी क्या राय कमेंट्स में शेयर करें।
आज के नहीं और भी है।
मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआ में याद रखें। God bless you all.
चलिए दोस्तों, वीडियो ख़त्म हो गया। तो देखिए, अफगानिस्तान पाकिस्तान की लड़ाई वैसे ख़त्म नहीं होने वाली। और आ, जो बात इन्होंने कही, जो असली नफ़रत की बात कही, वो उस जैकेट वाले भाई ने कही। हिंदू तुम्हारे भाई कैसे, तुम हिंदुओं को सपोर्ट कैसे करोगे, तुम हिंदुओं की बातें कैसे करोगे। भले ही इसका खुद का डीएनए जो है वो हिंदुओं वाला है, लेकिन वो मानेगा नहीं। उसको तो साबित करना ना भाई, लॉयल्टी साबित करनी है कि आ मुसलमान है मुसलमान है। और वो सऊदी वाले तुर्की वाले मुंह नहीं लगाते इन लोगों को, वो अलग बात है। ओवरऑल जो मैच की बात है, देखिए मैं अगर इंडियन मूल का हूं और मैं कहीं भी पैदा हुआ, मान लीजिए मैं अमेरिका में पैदा हुआ लेकिन मैं इंडियन ओरिजिन का हूं, मेरे माँ बाप इंडियन ओरिजिन के हैं, तो ऑलवेज जब मैच, अगर अमेरिका और भारत का भी मैच होगा तो मैं भारत को सपोर्ट करूंगा, भले ही मैं अमेरिकन हूं। मेरा पॉइंट समझिए, मैं भले ही अमेरिकन हूं, बाई बर्थ अमेरिकन हूं, लेकिन जब भारत और पाकिस्तान, भारत और अमेरिका का मैच होगा तो मैं भारत को सपोर्ट करूंगा, क्योंकि मेरे ओरिजिन जो है, मेरा जो जड़ है मेरी, वो भारत की है। और जो जड़ से हट गया, जो जड़ से निकल गया, पाकिस्तान बन जाता है। तो अफगानी भले नब्बे साल हो गए इसको यहाँ पे आए हुए, दादा परदादे आए थे, लेकिन वो अपनी जड़ नहीं भूला है, वो अफगानिस्तान का है, वो जानता है कि अफगानिस्तान का है। अब बेचारे को कहना पड़ा ये अलग, क्योंकि दबाव ज्यादा था ना, वैसे ही अफगानियों के खिलाफ माहौल बना हुआ है पाकिस्तान में। अच्छा, एक और बड़ी मजेदार बात हुई है, पाकिस्तान ये कह रहा है कि जी जिनके पास कागज नहीं है उनको वापस जाना पड़ेगा। और यही बात जब भारत कह रहा था सीए एनआरसी के वक्त कि भाई कागज तो दिखाना पड़ेगा, तो यहां के लोगों ने भी कहा कि हम कागज नहीं दिखाएंगे, रोहिंग्या और ये और वो, कागज तो हम नहीं दिखाएंगे। पाकिस्तान भी कूद पड़ा था उस वक्त, देखिए मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है। तो मैं कहता हूं भारत को कूद पड़ना चाहिए कि देखिए अफगानों पर जुल्म हो रहा है पाकिस्तान में, और ये वाकई जुल्म हो रहा है। आप वहां से निकाल रहे हो, बाहर कर रहे हो, वो आपके टुकड़ों पर थोड़े नहीं पलते हो, आप उनके टुकड़ों पर पल रहे थे अफगानियों के। अब आपको कैसे? अजी अमेरिका से लाखों डॉलर आते थे अफगान रिफ्यूजी के नाम पर, अमेरिका आपको लाखों डॉलर देता था अफगान रिफ्यूजियों के नाम पर, यूनाइटेड नेशन आपको लाखों डॉलर देता था अफगान रिफ्यूजियों के नाम पर। अब जैसे ही वहां से रिफ्यूजी के नाम पर डॉलर्स आने बंद हुए हैं, अब आप कागज ढूंढने लगे कि किस अफगान के पास कागज है और किसके पास नहीं है। अंदर घुसाते हुए नहीं याद आया जब अफगानियों को आप आने दे रहे थे, इसलिए आने दे रहे थे क्योंकि आपको लाखों डॉलर्स दिख रहे थे अमेरिका से और यूरोपियन कंट्रीज से, जो अफगान रिफ्यूजी के नाम पर, मदद के नाम पर आपके पास आती थी। अब वो आनी बंद हो गई तो अफगान बुरे हो गए, अब कागज ढूंढने लगे। सोचिए कितना डबल स्टैंडर्ड है। यही काम अभी भारत में हो जाए तो अभी भारत के लोग सड़कों पर आ जाएंगे, पाकिस्तान में लोग सड़कों पर उतर आएंगे कि देखो रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ, बांग्लादेशी मुसलमानों के खिलाफ जो इलीगल घुसे हुए हैं उनके खिलाफ देखो जुल्म कर रहा है भारत, हम तो लगातार कर रहे हैं। हमारे देश के भीतर से लोग आ जाएंगे कि घुसपैठियों को क्यों निकाल रहे हो, इनको तो मेहमान बना कर रखो। लेकिन भाई पाकिस्तान कर रहा है, कोई किसी को फिक्र नहीं है, कोई कोई नहीं बोलेगा जी। लेकिन अफगानी जानते हैं कि पाकिस्तान में और भारत में उनके लिए कितनी अलग सोच है। उसने कहा ना कि भारत दूसरा घर है अफगानियों का, क्योंकि यहां पर वैसा फील नहीं होता कि आप अलग हैं या हम किसी लालच में आपको नहीं लाकर होते कि हमारे पास लाखों डॉलर्स आ रहे हैं।
यहाँ पर अफगानी बच्चे पढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, फैमिलीज हैं, बिजनेस करते हैं, इसलिए। और हमारे मन में लालच नहीं है। मुझे याद आता है कोई एक सर्वे हुआ था शायद अफगानिस्तान में ही, तो वहां पर शायद 60% या 70% लोगों ने कहा था कि भारतीय उनके सच्चे दोस्त हैं, भारत को पसंद करते हैं वो इसलिए। और ये दोस्ती आज की नहीं है, ये हिंदू मुसलमान पर मत जाइए, ये पाकिस्तानी को काम है भड़काने का। ये दोस्ती हजारों साल से है, क्योंकि पाकिस्तान को तो पैदा हुए 75 साल हुए, 76 साल हुए, अफगानिस्तान बहुत पहले से था और भारत भी बहुत पहले से था, तो हम दोनों के रिलेशन बहुत पुराने हैं। जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।